आज मैं एक्सप्लेन करूंगा शेक्सपियर की एक छोटी सी पोएम, बहुत ही फेमस पोएम है, इसका नाम है not marble nor the gilded monuments. इस पोएम को शेक्सपियर एक लिविंग रिकॉर्ड क्लेम करते हैं। मतलब वो कहते हैं कि मेरी लिखी हुई पोएम एक ऐसा रिकॉर्ड है जो जजमेंट डे तक जिंदा रहेगा। बड़े-बड़े स्टैचूज, मॉन्यूमेंट्स वगैरह ख़त्म हो जाते हैं टाइम के साथ में, वॉर्स में डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, गंदे हो जाते हैं, लेकिन ये पोएम जिसके लिए मैं लिख रहा हूँ उसका नाम हमेशा चमकता रहेगा। अब सुनो वो पहली दूसरी लाइन में क्या बोलते हैं, समझना। Not marble nor the gilded monuments of princes shall outlive this powerful rhyme. शुरू से समझते हैं। एक बड़ा महंगा पत्थर आता है मार्बल, उससे स्टैचूज बनते हैं। तो किसी भी टाइप के मार्बल से बना हुआ कोई भी टाइप का स्टैचू हो या गिल्डेड, गिल्डेड मतलब सोने की परत चढ़ी होती है ना, सोने की परत चढ़े हुए मॉन्यूमेंट्स हो, गिल्डेड मॉन्यूमेंट्स हो ऑफ प्रिंसेस, प्रिंसेस के बनाए हुए या रूलिंग क्लास के बनाए हुए, शैल आउटलिव, कोई भी इतना लंबा नहीं जिएगा दिस पावरफुल राइम जितना लंबा ये पावरफुल राइम यानी पावरफुल पोएम जिएगी। But you shall shine more bright in these contents than unswept stone besmeared with sluttish time. इन दो लाइनों का मतलब है, वो जिसका भी नाम लिख रहे हैं इस पोएम में, वो उसको बोल रहे हैं कि through this poem you will shine more brightly than any statue ruined by messy careless time. इस पोएम के जरिए तुम ज्यादा चमकोगे, तुम्हारा नाम ज्यादा चमकेगा किसी भी स्टैच्यू से, क्योंकि स्टैच्यू को तो टाइम खराब कर देता है। यहाँ पे बिस्मिया का मतलब होता है गंदा कर देना, खराब कर देना, मैला कर देना। और यहाँ पे टाइम को स्लटिश बोला है। स्लटिश का मतलब होता है कोई इमोरल टाइप का। कंटेंट मतलब जो कंटेंट वो लिख रहे थे, यानी कि ये पोएम। आगे शेक्सपियर बोलते हैं when wasteful war shall statues overturn, मतलब जो बेकार की वॉर होती है, वेस्टफुल, वेस्टफुल बोल रहे हैं वॉर को, कि जो वॉर होती है बेकार होती है, सिवाय तबाही के कुछ नहीं लाती, उनके अंदर स्टैच्यूज बर्बाद हो जाते हैं। शैल स्टैच्यूज ओवरटर्न का मतलब, ओवरटर्न का मतलब बर्बाद हो जाना। And broils root out the work of masonry. Broils यहाँ पे वर्ड का मतलब है वही लड़ाई या युद्ध। रूट आउट मतलब जड़ से उखाड़ देना, द वर्क ऑफ मेसनरी। अब मेसन क्या होते थे दोस्तों? मेसन होते थे मिस्त्री, जो राज दरबार में जो मिस्त्री होते थे ना, उनके काम को जड़ से उखाड़ देता है युद्ध। तो बड़ी-बड़ी चीजें बर्बाद हो जाती है लड़ाइयों में। लेकिन यहाँ पे पॉइंट बोलते हैं nor Mars his sword nor war's quick fire shall burn this living record of your memory. ना तो मार्स की तलवार, मार्स कौन था? गॉड ऑफ वॉर, ना तो उसकी तलवार, ना इस लड़ाई की क्विक फायर, स्पीडी फायर shall destroy this living record of your memory. कोई भी चीज़, बड़े बड़े मॉन्यूमेंट्स बर्बाद हो जाते हैं, लेकिन कोई भी चीज़ इस इस पोएम को बर्बाद नहीं कर सकती। एक लिविंग रिकॉर्ड है जो तुम्हारी मेमोरी में मैं लिख रहा हूँ। यहाँ पे अपनी बिलवेड के लिए लिख रहे हैं। Against death and all oblivious enmity shall you pace forth. इसका मतलब है अगेंस्ट डेथ मतलब अगेंस्ट डेथ, तुम्हारी डेथ होने के बावजूद भी, एंड ऑल ऑब्लिवियस एनमिटी, या फिर तुम्हारा कोई भी अननोन एनिमी कितना भी जोर लगा ले, शैल you pace fourth मतलब you will march ever onwards, मतलब हमेशा तुम्हारी तारीफ में लिखी हुई ये पोएट्री हमेशा जिंदा रहेगी। Your praise shall still find room, तुम्हारी ये तारीफ फिर भी अपनी जगह बना लेगी आने वाली जनरेशन्स के बीच में। Even in the eyes of posterity, मतलब ये मतलब है कि फ्यूचर जनरेशन्स के बीच में अपनी जगह बना लेगी तुम्हारी ये तारीफ जो मैंने इस पोएम में की है। अगली लाइन में बोलते हैं that wear this world out to the ending doom, मतलब until the forces of history bring this world to the end of the times, मतलब डूम्स डे के दिन भी, क्रिश्चियनिटी में एक डूम्स डे होता है जब सबका जजमेंट होता है, तब तक ये पोएट्री जिंदा रहेगी। और लास्ट की दो लाइनों में पोएट बोलते हैं so till the judgement that yourself arise, मतलब जिस दिन जजमेंट डे होगा उस दिन तुम अपनी कब्र से उठोगी। You live in this, तुम इस पोएम में जिंदा रहोगी, and dwell in lovers eyes, मतलब तुम इस पोएम में जिंदा रहोगी और उनकी आंखों में जो इस पोएम को पढ़ रहे हैं, ड्वेल, ड्वेल का मतलब रहना, उनकी आंखों में भी जिंदा रहोगी। ये थी शेक्सपियर की sonnet 55। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।